हेलो एवरीवन, आशा करता हूँ आप सभी लोग हैप्पी, हेल्दी एंड स्ट्रांग होंगे। बारिश में डेंगू का खतरा बना रहता है। जून से अक्टूबर तक का जो पीरियड होता है ये डेंगू मच्छर के लिए फर्टाइल मंथ होते हैं। ये इसमें जो वातावरण होता है उसमें ये मच्छर ज़्यादा तरह से पनप सकता है और अपना जो फैलाव है ये करते हैं। और डेंगू बहुत ज़्यादा ख़तरनाक इसलिए हो जाता है क्योंकि इसके विषाणु बॉडी में जाने से प्लेटलेट्स वो कम हो जाते हैं और उससे काफ़ी क्रिटिकल समस्या हमें होती है। अचानक आप अपने प्लेटलेट्स में ड्रॉप देखेंगे और कम होने की वजह से आप पूरी तरह से वीक हो जाएंगे। डेंगू मादा मच्छर एडिस इजिप्टी के काटने की वजह से होता है। इस मच्छर के शरीर के ऊपर धारियाँ होती है, जैसे चीते के ऊपर धारियाँ होती है उस तरह की धारियाँ, सफ़ेद वाइट कलर की धारियाँ होती है, पट्टे होते हैं उसमें। आप उसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं। जब भी आप ये मच्छर देखें तो तुरंत उसे मार दें या फिर आप अपना आ, इसका सोर्स ढूंढें, ये कहाँ से निकल रहे हैं, कहाँ पे आ रहे हैं, क्योंकि ये ज़्यादा ऊंचाई तक उड़ नहीं सकते। इनका उड़ने का एक लिमिट होता है, वो ज़्यादा ऊंचाई तक उड़ नहीं पाते, इसकी वजह से ये लोअर बॉडी पार्ट पे ही काटते हैं। अक्सर ये दिन के समय काटते हैं और ख़ासकर जो मॉर्निंग आवर्स होते हैं, मॉर्निंग का समय होता है, सुबह का समय होता है, तब ये काटते हैं। और अक्सर इनकी बाइट आपको पैरों पे ही महसूस होगी क्योंकि ये पैरों तक काटते हैं, ज़्यादा ये ऊंचाई तक उड़ नहीं पाते, तो आपके पैरों पर इसके बाइट सकते हैं। जब ये मच्छर काटता है तो काटने के तीन से पाँच दिनों के भीतर आपको इसके लक्षण दिखना शुरू हो जाते हैं। डेंगू के तीन प्रकार होते हैं। पहला है क्लासिकल साधारण डेंगू बुखार, दूसरा है dengue hemorrhagic fever DHF, और तीसरा है dengue shock syndrome DSS। ये तीन प्रकार होते हैं। जो पहला फीवर होता है वो उतना हानिकारक नहीं होता क्योंकि ये जब होता है तो आपके शरीर में एंटीबॉडी अपने आप बनने के बाद ये फाइट कर लेता है उसके साथ में। लेकिन ये जो दूसरा और तीसरा है डीएचएफ और डीएसएस, ये हानिकारक हो सकता है। साधारण डेंगू में लक्षण क्या होते हैं? पहला है ठंड लगने के बाद फीवर आना, पेशेंट को ज़्यादा ठंड लगना, मसल पेन, जॉइंट पेन और सिर दर्द, ये लक्षण आपको दिखाई देंगे। आईबॉल्स, जो हमारे आईबॉल्स होते हैं उसके पीछे आपको दर्द होगा, जब आप उसको दबाएंगे तब आपको पेन फील होगा। जब आप इसको रोटेट करेंगे इधर उधर ऐसे लेफ्ट राइट रोटेट करेंगे तब भी आपको पेन फील होगा और दबाने के बाद ये ये पेन और बढ़ जाएगा। वीकनेस, भूख कम लगना, ये इसके लक्षणों में से एक है। गले में हल्का दर्द रहेगा, चेहरे पे, गले पे और चेस्ट पे आपको रेड या फिर पिंक कलर के रैशेस दिख सकते हैं, रैशेस हो सकते हैं, ये भी इन लक्षणों में से एक है। हाथों में और पैरों में सूजन हो सकती है, एडिमा बोल सकते हैं हम उसे, हाथ पैर में पानी जमा हो जाता है, ये भी लक्षण है, इसे नज़रअंदाज ना करें आप। प्लेटलेट्स रैपिडली कम हो जाते हैं, ये भी लक्षणों में से एक है। वीकनेस हो सकता है, आपको काफ़ी थकावट फील होगी। जो लाइट होती है उस पेशेंट को सेंसिटिविटी हो सकती है, ये भी उनमें से लक्षण है, लाइट वो सहन नहीं कर पाते पेशेंट्स। तो ये कुछ लक्षण हैं जिससे कि आप डायग्नोस कर सकते हैं कि आप dengue fever के शिकार हैं या नहीं हैं। अगर ये ऐसा फीवर है तो इसे पता लगाने का तरीका है एंटीबॉडी टेस्ट। एंटीबॉडी टेस्ट करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा और प्लेटलेट्स काउंट गिरने से भी आपको समझ में आ सकता है कि ये dengue ke lakshan हैं या फिर dengue fever है। जैसे लक्षण आपको दिखते हैं वो लक्षण के हिसाब से इसका ट्रीटमेंट किया जाता है। और प्लेटलेट बढ़ाने के लिए प्लेटलेट बढ़ाने के लिए आप क्या कर सकते हैं, पपीते के जो पत्ते होते हैं उसे आप लाइए, उसको जो जो उसके कोमल पत्ते होते हैं उस पत्तों को आप मिक्सी में पीस लीजिए और पीसने के बाद उसका जूस पीजिए। इससे आपके प्लेटलेट्स बहुत रैपिडली बढ़ेंगे। इसके लिए टैबलेट्स अवेलेबल है, ही अलग अलग कंपनी के अब टैबलेट्स आपको मिल जाएंगे और उन टैबलेट्स की वजह से, उसका सेवन करने की वजह से आपको प्लेटलेट्स बढ़ाने में हेल्प हो सकती है। लेकिन एकदम से ज़्यादा कम हो जाते हैं प्लेटलेट्स तो ऐसे में आपको ट्रांसफ्यूजन करना पड़ेगा, प्लेटलेट चढ़ाने पड़ सकते हैं। तो ये कुछ ट्रीटमेंट लाइन है इसकी, इस तरह से इसका ट्रीटमेंट किया जाता है। अगर किसी को ये समस्या होती है तो बाद में लक्षणों को अवॉइड ना करे, ट्रीटमेंट चालू कर दे, इस समस्या से बचे। इसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी, देखिए डेंगू होने के बाद, कोई भी फीवर होने के बाद, या डेंगू की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, कोई भी फीवर होने के बाद जो फिज़िकल, जो बॉडी का कंडीशन होता है वो काफ़ी कमज़ोर हो जाती है बॉडी, उसको रिकवर करने में टाइम लगता है, टाइम लेती है बॉडी रिकवरी करने में। तो ऐसे में आपको ध्यान देना है, प्रिकॉशन लेना है कि ये ये समस्या ही नहीं होना चाहिए आपको, ये समस्या ही ना हो, इसके लिए आप उपाय करना चाहिए। तो उसके लिए क्या कर सकते हैं हम लोग, घर के आसपास साफ साफ सफाई रखिए, जहाँ पे पानी जमा होता है, जो पड़ा पड़ा रहता है पानी, बहुत पुराना पानी होता है, वो स, वो सारे बर्तन खाली कर दीजिए, वो वेसल्स खाली कर दीजिए। जो पेड़ पौधों की जो पॉट होते हैं, उनकी जो कुंडियाँ होती है, उनमें पानी हिसाब से डालिए। बारिश में वैसे भी ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती, तो उतना ही पानी डालिए कि वो पानी जमा ना हो, वो ड्रेन हो जाए पूरी तरह से। जमा हुआ जो पानी होता है उस ये फीमेल अंडे देते हैं, इसमें ही ये फर्टाइल महीने होते हैं उनके लिए, जून से लेके अक्टूबर तक ये फैलते हैं, फलते फूलते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको पानी जमा होने से रोकना पड़ेगा, साफ़ सफाई रखनी पड़ेगी। घर पे आप मॉस्किटो रिपेलेंट लगा सकते हैं। बाहर जाने के टाइम कार में भी अक्सर मच्छर होते हैं, में आप क्या करेंगे, मॉस्किटो रिपेलेंट ड्रॉप्स आते हैं, वो ड्रॉप्स आप अपने कपड़े पे यहाँ यहाँ लगा लीजिए, पैरों पे लगा लीजिए, ताकि ये मच्छर आपको ना काटे और आपको इससे बचाव मिलता रहे। तो बारिश के सीज़न में आप पूरी तरह से कोशिश कीजिए कि आप मॉस्किटो रिपेलेंट का यूज़ कीजिए। तो आशा करता हूँ आपको आज का विषय समझ में आया होगा। ये जानकारी आप अपने दोस्तों, यारों, रिश्तेदारों में शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.